गुड मानिंग दिकर आओ, आपने लास्ट टाइम पोलीमर पदार्थोना वर्गी करण मां स्त्रोत ने आधारे वर्गी करण, बंदारन ने आधारे वर्गी करण, औने आणिविय बढ़ ने आधारे पोलीमर पदार्थोना वर्गी करण सिखे गया हवे आपने जोईशु पोलीमराइजेशन प्रक्रियाने आधारे वर्गी करण अने पोलीमराइजेशन प्रक्रियानी व्रुद्धीना आधारे वर्गी करण आपने आ पोलीमराइजेशन प्रक्रियानी व्रुद्धीना आधारे वर्गी करण माज polymerization प्रक्रियाने आधार ये लेके योक्षिल पोलीमर, हुमो पोलीमर, को पोलीमर ने संगनन पोलीमर रिशे सिखिशू हेरी गुट याद आवियो चालो टो सरुवात करिये polymer पदार्थोना वर्गी करण मा polymerization प्रक्रियानी व्रुद्धिन आधार है पोलीमर पदार्थोनों वर्गी करण तो पोलीमर आइजेशन योगसिल पोलीमर आइजेशन अथवा तेनू बिजु नाम छे श्रुंखला वृद्धी पोलीमर आइजेशन इक राव अध्यानती समझो पोलीमर आइजेशन एटले सु अपरे सिखी गया पोलीमर आइजेशन एटले पोलीमर बनवानी प्रक्रिया परन्तु जो एपोलीमर बनवानी प्रक्रिया योगसिल पोलीमर आइजेशन क्या रह कहवाई जयनू बिजु नाम छे श्रुंखला वृद्धी पोलीमर आइजेशन तो द्यानती शमझे, बहुत ऊदान दवारा समझे जारे, पॉलिमराइजेशन मादे याद कराओँ ए टले सु, मोनोमर असंख्य शंख्याना मोनोमर एक बिज़ा साथ है, जोडास है परन्तु ये मोनोमर केवा हो जोई तो ज्यानती समझो जारे द्वीबंद के त्रीबंद धरावता एकज प्रकारना मोनोमर परन्तु के दला असंख्य तो जारे द्वीबंद के त्रीबंद धरावता एकज प्रकारना असंख्य मोनोमर अत्वा बे जुद्या जुद्या प्रकारना असंख्य मोनमर एक बीजा साथे इंपोर्टन सब्द कई प्रक्रिया द्वारा जोडाई योगिसिल प्रक्रिया द्वारा जोडाई ने पोलिमर पदार्थ बनावे तो आ प्रक्रिया ने योगिसिल पोलिमराइजेशन अथवा तो शुरूंखला व्रुद्धी पोलिमराइजेशन कहवाई चे परिधी किवा मौनोमर एकत प्रकारना अथवा तो बे जुद्या जुद्या प्रकारना परन्तु आ ना म माणोमर काई प्रक्रिया द््वारा साथे जोड़ा हमें, criança प्रक्रिया द्वारा सो बणा हावें। प्रक्रिया प्रक्रिया क्या बाना हो, लाक Cristo निए प्रक्रिया हो, सुनों ध्रकर बृझ़ा हमें। केवा होई छे ऐसंत्रुप्थ सह्यो जणोंग आपने अग्यार सइंस महां नहीं से अलगें पताîne आलकीन एतले शू कार्बन कार्बन वच्चे द्वी बंध हो जोई है तो तेना प्रेशू नमा पीशू आलका डाइन अने तेना व्यूत पन्नो तो आना मत याद राखो कि योक्सिन पोलीमराइजेसन मा वप्राता मौनो मर्पदार थो किवा होई सके आलकीन आलकाडाइन अने तेना व्यूत पन्नो तो क्लियर ज्यानती फर्जी लास्ट टाइम समझेलो फाइनल योक्सिन पोलीमराइजेसन इतले सू द्वी बन के त्री बन धरावता एकज प्रकारना असंख्य मोनोमर अथवा बे जुदा जुदा प्रकारना अ लोगशिल पोलीमराइजेसन अथवा श्रूंक्यलाव रुद्धी पोलीमराइजेसन कहवाई छे। आ प्रक्यार नू पोलिमराइजेशन शुरुंख्या ना लंबाय माझा वधार हुग To. आ पोलिमराइजेशन मा सु थासे श्रूंखना नी लंबाई मा वधार हो थासे अने श्रूंखना नी सु थासे वृद्धी नी रचना करे चे अवे आ श्रूंखना वृद्धी पोलिमराइजेशन अत्वा योगशिल पोलिमराइजेशन बै पद्धती दी थाई शके कई कई जे क्या तो मुक्त मुलोकोनी रचना थी अथवा तो आयनीय स्पीसीज नी रचना मार्फते थाई छे आयनीय स्पीसीज तरीके सु होई शक्ये कार्बोकेट आयन अथवा तो कार्बोनियम आयन आना विशे आपने डीटेल मा दोरण अग्यार साइंस मा सिखी गया छिए तो सु कहेचे आयोगसील पोलीमराइजेशन अथ्वा तो स्रूंखला वृद्धी पोलीमराइजेशन मुक्तमुलक क्रियापधाती अथ्वा तो योगसील पोलीमराइजेशन अप्रियाव तो उदाहरं आपी समझावो खुबज इंपोर्टन शब्दक्वे Lord last meal चे योग सिल पोलीमराइजेसन क्रिया विदी उदाहरं ARS समझाओ, तो ध्यांती समझो, योगशील पोलिमराइजेशन क्रिया विधी कई रिते धाय छे, इम्मा बे सब्द इंपोर्टन छे दिगराओ, अमा सुधासे, आ क्रिया विधी मा गणा बदा आलकीन अथ्वा डाइन, अथ्वा तो तेमना विध पन्नो, आगण में तमने गि तो आ क्रिया विधी मा गणा बदा आलकीन अथ्वा डाइन, अथ्वा तेमना विध पन्नो, कौनी साधे प्रक्रिया करसे द्यांती समझो, मुक्त मुलक उत्पन करता पदार्थो, जैने आपड़े सो नमा पिशु प्रारंबग, अथ्वा तो विजुशु के वासे तो फरिजी दो मुक्त मुलक उत्पन करता पदार्थो वच्चेौ प्रकिरया थाशे। मुक्त मुलक उत्पन करता प्रादम भग पदार्थों तरीका अपरे कौने लही सकी सूँ बेंजोईल पैरोक्साइड अत्वा एसीटाइल पैरोक्साइड अत्वा ब्यूटाइल पैरोक्साइड बेंजोईल पैरोक्साइड ने सुत्रसुधाई C6HY C1O O bond O C1O C6HY अधियाल पैरोक्साइड ने सुत्रसुधाशे C3C double bond O O bond O C double bond O CH3 अने तृतियक ब्यूटाइल पैरोक्साइड बंध वारा एक बिधा साथे जोडाई चैने नामसुँआपिसू तृतियक ब्यूटाइल पैरोक्साइड द्यान द्याने समझो मुक्तमुलक क्रिया विदी मा आलकीन, आलकाडाइन अथ्वा तो तेमना व्यूत्पन नो कोई पणि मुक्तमुलक उत्पन करता पदार्थो साथे प्रक्रिया करशे अने पोलीमराईजेशन प्रक्रिया अनुभवे छे चला, very good अपने समझे क्या बेंजोईल पैराउकसाईड ऐसेटाईल पैराउकसाईड बीटाइल पैराउकसाईड सूँ छे, के विर देना स्टरक्चर बनाए चे तो ध्यान दे समझो यह ध्यान दे जो बेंजोईल पैराउकसाईड प्रेलनमा पेलो आपन एक स्ट्रक्चर बेंजोईल नूँ खबर होग जुए बेंजोईल नू स्ट्रक्चर चल चैसे C6H5 C11O आचे बेंजोईल आप बैंजोईल नाप 2 औरो C11O C6H5 आप 2 और एक बिजा साथ जोड़ा से पैरोक्साइट बन्थी तो क्विश्यन ही वो थैं के पैरोक्साइड बंद इतले सुग, तो याद करो आपने सिखी किया के ज्यारे ओक्सीजन ना बै परमाणू एक बिजा साथे, सिंगल बंद एक बंद थी जोडा है, तो आने के बंद के वाई पैरोक्साइड बंद, तो ज्यारे बेंजोईल ना ब आपने बेंजोईल पैरोक्साइड ओके चलो अवे एसी टाइल पैरोक्साइड एतले सुन वीजु आपने जे उद्धिपक तरीक वापरी सक्केते एसी टाइल पैरोक्साइड अगें एसी टाइल में स्टक्चर खबर हो जोएं CH3C double bond O CH3C double bond O पैरोक्साइड बन जोड़ा जोड़ा से तो आज है गई हो एसी टाइल पैरोक्साइड तुरुतियक व्युटाइल पैरोक्साइड एतले से हो तुरुतियक व्युटाइल पैरोक्साइड तुरुतियक व्युटाइल पैरोक्साइड तुरुतियक व्युटाइ होई तो चार कार्बन धाय परन तो यह ब्युटाइल एक कार्बन नी शायों चकता अजुरी हसे आथ है गयों तुरुतियक ब्युटाइल ना ब्या अनू एक बिजासा थे पयाब बंथी जोडासे ना नाम माच्छे प्यारोक्साइड आथ अमर श्टक्चर थे जाए तुरु पण एक पदार्थ ने उद्धिफक तरीके योगसिल पोलीमराइजेसन मा लई शक्ये तो यह आपने यूज करीशु बेंजोईल प्यारोक्साइड नो आपने आपरी प्रक्रियामा उप्योग करवाना छिए फर्जिद्यान आपो मुक्त मुलक क्रियाविदी ने याद रा आलकिन वत्ता प्रारंबग पदार्थो प्रारंबग पदार्थो तरीके आपने याद उप्योग करीशो मुक्त मुलक उत्पन करता पदार्थो ओके चला गुड तो आपने समझे ध्यान राखो दिख रहो मुक्त मुलक क्रियाविदी त्रोन तबक्का मा थाई जें मुक्त मुलक क्रियाविदी कला तबक्का मा जोसे त्रोन तबक्का मा खया खया यहनो पेलो तबक्को चे शुरूंखला प्रारंबग तबक्को बिजो तबक्को चे शुरूंखला संचरन तबक्को अने त्री जो तबक नोचे, श्रुंखला, समापन, तबकको, याद राखो, मुक्त मुलक करियाविदी, कोई पन पोलीमर बनावो होई, आ पद्धति थी, तो 3 तबकका माता सै, श्रुंखला, प्रारंपक, स्रुंखला, संचरन, स्रुंखला, समापन, चारण इतले श्रूंखला मां वदारोथ हो और समापन इतले लांबी श्रूंखला जोडाई ने पोलीमर बनाऊ ओके चाला द्यान दीजो तो मुक्त मुलक क्रियाविदी मां आपने समझी गया थे हैं आलकीन अने मुक्त मुलक उत्पन करता पदार थो एक बिजा साथ पोलीमर आईजेशन पामे छे उदाहन लईए आपने इथीन मां थी पोलीमर इथीन मां पोलीमर आजेशन इतले आपने इथीन मां तरीके उप्योग करिने कई पोलीमर बनावाना छे पोलीथीन इतले आपने श्रूंकला प्रारंपन, श्रूंकला संचरण अने श्रूंकला समापन, चालो, हवे त्यांती समझो, प्रधम तबगो, श्रूंकला प्रारंपन तबगो, तो श्रूंकला प्रारंपन तबगो, तो श्रूंकला प्रारंपन तबग कामा कौण कौण आपरे बनावाना थे शू, यह 변 जोल प्रामान मा przy्याम भग साथ ना मिष्ण और अं हमी भग फ्राइए अं प्रापग बेंजोल प्रांफुन्डग अधिये खलाby सवप्रथम आ मिश्रण माँ ब्यापदार छे इथिन अने बेंजोईल प्यारोकसाइड आ बेंजोईल प्यारोकसाइड माँ तो बेंजोईल प्यारोकसाइड माँ तो बेंजोईल प्यारोकसाइड माँ तो उत्पन छे फिनाईल मुक्त मुलक मड़े छे बोज त्यांती समझ आ मुक्त मुलक उत्पन्ध अनी प्रक्रियापण आपरे अग्यार साइंस मां सिखी गयाँचे बेंजोईल प्यारोक्साइद मां जी सवप्रथ फिनाईल मुक्त मुलक मड़शे अने त्यार बाद आ मुक्त मुलक जैनी जैनी लगे कोनी आ फिनाईल मुक्त मुलक नी मिश्रण मा विजु कोण तू इधिन ना द्वीबंद साथे नी योगसील प्रक्रियाथी नवो अने मोटो मुक्त मुलक तैयार थाई छे तो प्रारम्पंत बक्कामा şu आटमा याद राखो इधिन नने बेंजोइल प्रक्रियाथी नो मिश्रण करी शुँ जेने गरम करी शु अथि वाधो प्रकासा में खुललो मुकीसु तो शवप्रत्थम बेंजोइल प्रक्र कैसाईल मा जी फिनाईल मुक्त मुलक मढशे आने फ बेंजोयल प्यारोक्सषा ईनों सवब प्रथम स्विभाजन थंता हो यह अपने गपरानीं एके प् capable नाम पीर हो स्वागतों स्वाचन श्रृ । थ बैन्जोयल मुक्तों गप्राशन है है आंपने सु मढव से फिनाइल मुकत मुलक त्यार बढ़ कोनी सादे प्रक्रिया कर से इतीन ना अनु सादे इथीन ना कहने अनु पर कार्बन ध् ведь बंध bit वांधे प्रक्रिया कर सम्विवाजन थाशे शुमर से बेंजोईल मुक्त मुलक मधी CO2 चुट पड़ से अने सु उत्पन थाशे फिनाईल मुक्त मुलक आप फिनाईल मुक्त मुलक क्वानी साधे प्रक्विया कर से इतिन नाउं साधे प्रक्विया करी नवो मुट्व मुक्त मुलक बनाव से के वि आपरे सब प्रथन प्यालो तबको सीखिये चीए चलो प्यालो शूंधाशे सुंखला प्रारंबक तबको सुंधावानुझे यहने मुद्दामा याद राखू होई तो इतिं वत्ता बेन्जॉइल प्यालो शुम्धे अनुमीष्रण थाशे आसना ही अपिरचु करीशो गरम करीशो अत्वा तो सुरिय प्राखास मा मुक्री शूंधाशे सब्रथन प्रक्रिया थाशे बेन्जाईल प्यालो फ्यालो आ बेंजोईल पेरोक्साइड जे थे आ बेंजोईल पेरोक्साइड नुँ सव प्रथम सम विभाज जन थाई आपने मड़ से बेंजोईल मुक्त मुलक याद राखमा माटा लखुछू बेंजोईल मुक्त मुलक अन आ बेंजोईल मुक्त मुलक माथी सुन चुटू पड़ से CO2 ना ब्याणू दूर सही ना आपने सुन मड़ी जैसे फिनाइल मुप्त मुलग कई दिदे बने चलो ज्यांची जुओ बेंजोईल प्यारोक्साइड C6H5 C1O हुँ प्यारोक्साइड बंजने आरी ते इलेक्ट्रोन ना तपका वड़े दर्शावी आपने C1O C6H5 आचे आपनो बेंजोईल प्यारोक्साइड आ बेंजोईल प्यारोक्साइड जैचे एनू सुधवानू जै आपने समझी गया तेम सम्विभाजन अने आ सम्विभाजन थसे एक इलेक्ट्रोन आ अक्सीजन मेड़ा जै तो आपने बेंजोईल प्यारोक्साइड बंचे तो आरी ते इनू सम्विभाजन थसे एक इलेक्ट्रोन आ अक्सीजन मेड़ा जै आने बीजो इलेक्ट्रोन आ अक्सीजन मेड़ा जै आपन के बन्जोयल मूख्तमूलक मरधेंTh बेंजोईल मुक्त मुलक माथी अवेस्व छुटू पड़ से बैसी ओटूना अनु खईर जाथ से तो बैसी ओटूना अनु जारे छुटा पड़े जांधी समझो एन्हें पड़े शमझाओ आपने अवे मड़ी जासे बैसी फिनाईल मुक्त मुलक अनु बैसी ओटूना आप्रूप तैयार थेगो फिनाईल मुक्त मुलक आपकी विदे थाई समझो तो जे बैसोईल मुक्त मुलक छे एमा हुँ आप बैसाईल बैसीन अन्या कार्बन वच्छे ना बंधने अपने आरी ते इलाक्टोन वड़े दर्शा आवे तो अवे आ जन छे से ऑने आएलेक्टोन जे छे आ एलेक्टोन आकार्बन पासे जथो रहे से एक्रत आप बाज आकार्बन वच्छे ना उक्सिजन पासे जथो हूँ ठो रहे से एलारी तिना उदपन छे है C6H5 फिनाइल मुख्त मुलग अना बनी करें CO2 क्लियर तो हाँ बनी जाएचे आपणों फिनाइल मुख्त मुलग तो आपने अहीं सुली पहुची गया इत्तिन बेंजोल प्यारोक्षाइड नो मिष्रण लएज़ु गरम करियो अठो तो शुर्य प्रकास नी हाजिरी महां मुख्वा थी सवप्रचं बेंजोल प्यारोक्षाइड नो समविभाज जन्ध से कया बन्नू प्यारोक्षाइड ब और शादे प्रक्रिया करशे इथीन ना मोनोमर एक और शादे प्रक्रिया करशे आचे आपड़ो इथीन आचे फिनाइल मुक्त मुलक और शादे प्रक्रिया थाशे नसु बनाऊशे नवो मुक्त मुलक बनाऊशे तो आज एछे आ कारबन पर आकरमण करशे आपने खबर चे तेम द्वी बन मां एक पाई बन होई और एक कई होई छे शीगमा बन पाई बन क्यों होई छे नीर बढ़े ले पाई बन से उचे टू 6H5 बन CH2 बन CH2 आ थाई ग्यों मारो 9 मुक्त मुलक आ कई देधाई समझो इथीन मां कारबन कारबन बन बन चे आ थाई ग्यों सिगमा बन अने आ पाई बन ने आपने जो इलाक्तोन वड़े दर्शाविये अने एनीर पर कोण आकरमण करशे आपनो आपनो आ फिनाईल मुक् तो करें देधा थे दिया आन्दी समझो आनुस्तम विपाजन थाई आ एक इलाक्तोन आ कारबन पर और आ इलाक्तोन आपनो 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 प्रारंबन तबक्को कम्प्लिट ज्यांदी सम्जो फरी थी इतिन बेंजोल प्रकास अथ्वाद गर्मी आपिशो बेंजोल प्रकास बन्नों सम्विबाजन थे बेंजाइल मुक्त मुलक माधी CO2 ना अणा छूटा पड़ी फिनाइल मुक्त मुलक त्यार बाद आ फिनाइल बेंजोल प्रकास बन्नों सम्विबाजन थे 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 बेंजोल प्रकास बन्नों सम्विबाजन थ इतले सू अमना तुमना आगड सम्झावियो दें संचरण इतले सुरुंखलामा सू ठवो potato के ज़यागождया जस दें ओर लक हमुक्तिमुलक? हमुक्तिमुलक प्रथम तबक्का माले salळे थे अमुटो मुक्तिमुलक इथिनना बिजा अणू साथे प्रक्रिया करेशे त्यारे प्रथम तबक्काना मुक्त मुलक करता मोटो मुक्त मुलक नी रचना थाई जे कानके इथिनना बिजा अणू आणू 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 बारम वार्सकोंद से पुन्रा वर्तन धई प्रक्रियने आगण वधारे छे अने तबकाने अन्ते स्मुख्ला संचरन सन्चरन केम केवां आव माँ आवे छे अंके सल स direito पृोर्था मेर फ्रिंटे शोय महतोला एनेम 10 physician प्रक्रियाने आगर धपावे चे नौर आरी ते इत्ती नौ एके कणू अंदर उमेरातों जसे अने श्रूंखलाने अन्ते नवो मोटामा मोटो मुक्त मुलक मड़े चे अने अहीं श्रूंखलानी लंबाई मा वद्धारों थतों होवा थी आ तबकाने सुना मा पाई चे श्रूंखला संचरन तबको कहे चे तो आ तबको के वीरी ते आगर वदे चे समझे आपनो प्रथम तबख्यान उत्पण थायेली नवो मुप्त मुलक समझे आपनो जो प्रथम प्रकरियान अन्तेजे मोटो मुप्त मुलक उत्पण थायेली चे ये मोटो मुक्त मुलक आ अपनों प्रथम तबकानों मोटो मुक्त मुलक ज्यानती समझो हमना समझ्या दें मोटो मुक्त मुलक कोना उपर आकरमन कर से यहाँ फरीधी इथिन ना बिजो अनू उमेरा से इथिन ना पाई बनना पर इलेक्ट्रोन ने आरी ते दर्शा आवियो तो सुझाई अगेइन आगर थेऊ तेम आ इलेक्ट्रोन अहियां बन बन आवमा भाग लेशे आपन एक नव मुक्त मुलक मड़शे C6, H5, CH2, CH2 हना उमेर आयलो ,ane, AB, CH2, CH2, CH2 लेक्ए E3 ना अनु मुक्त मुलक मड़ी गयो हवे आ प्रक्रिय na प्रक्रिय अनु उमेर आवानी प्रक्रिया नु रिपीटेशन थाथे ज्यांती समझो केए देज़ाई तो समझी आपणे के आ जले प्रक्रिया या जलेए मूक्त मुलक थे एनी छादे फरीजी बीजोएक एथिन नो अणुए मां उमेरा छें आत्रीजो अणुए उमेराई छें आ सेकेंड तो आत्रीजो छें तो सम्धा छें अगें आ सम्भी बाजन थाई अईया इलेक्टोन भाग लेशेले बंद बनाव छें C6H5 आ इथिन नो पहलो अणुए आ बीजो अणुए आ उमेराई ओते त्रीजो अणुए समझाई छें एक अणुए बीजो अणुए तो तम्हें ध्यान्थी जोई शक्वाँ छो के आवा अव्य हुआमा इथिन ना असंख्य अणुए रू तो कयो अणुए मारमार रिपीटेशन देखाई छें CH2 CH2 अंदर असंख्य अठाशे अन्ने अंतमा एक आवो तमने मुक्त मुलक धरावदो इथिन देखाई छें यहारे असंख्य अणुए जाशे त्यारे आपने कैक आवो मोटो मुक्त मुलक मड़ी जाशे जेमा आ CH2 इतिन ना अणुण उन्रावर्तन थाईलो अशे इतले असंख्य अणुए सवती छेलो जे इतिन ना अणुए राशे क्यारे आपने मुक्त मुलक धरावतो अशे जेले आदेग्यो मोटा कदनो मोटा कदनो मुक्त मुलक जे आपने क्यारे मड़े बीजा तबकाने अंते बीजा तबका इतले सुन्खला संचरन तबकाने अंते आरे ते आपने एक मोटो मुक्त मुलक मड़ से समझ पड़ी फर्दी समझो प्रथम तबकानो मुक्त मुलक एमा इतिन ना बीजो अणुउ मेरा से अने आपन्ये मोटा कदेनों मुक्त-मुलक मढ़े! त्रिजुर अनों मेराई मुक्त-मुलक मढ़े! आवे असंक्य मेरावाती इούμε असंक्य अनों जोड़ाई ना आपन्ये सवुथी मोटा कदेनों मुक्त-मुलक मढ़े छे! Clear? Very good! हवे आगड आगड सुधाईचे समझो त्रीचो तबखो मोटो मुक्त मुलक मड़ी गयो हवे मारे प्रक्रियाने अटकावी ने पोलीमर बनावा छे तो सुधासे स्रूंखलानो समापन स्रूंखला समापन केविदे थासे तो आवा जे एक करता वदो मुक्त मुलक मड़े ला है अवा बैं मुक्त मुलक एक विजा साथे जोडा से अने पोलीमर्णी रचना कर से क्यों भी टे जोडाई ने समझो श्यवट्य कोई एक पबखbrar闘े बनेती मुक्त मुलक निपास आरे आ रिपारी पोलीमर निपज बनावे चे शुंखला समापन मा सूँ था शे बे मुक्त मुलक निपजो को एक तबक या रिते बनती एक मुक्त मुलक निपज बीजी मुक्त मुलक निपत साथे प्रक्रिया करी ने पोलीमर निपत बनावे है और आ तबक का ने ई शुदी जूदी रिते जोड़ा आज आपड़ा पोलीमर बनावे। अने जोडाई ने पोली थीन पोलीमर बनावे छे एमा एक प्रकार क्या बे मुक्त मुलक एक बिजा साथे जुदी जुदी रिते जोडावानी छे एमाधी एक रितो जोडावान नहीं है तमने देख बतावामा आवे लिछे आ एक मोटी मुक्त मुलक निपज आ बीजी मोटी मुक्त मुलक निपज एक बिजा साथे जोडाया शे जोडाई ने जोडाई ने bake पोलीमर आट एक नवारो थीन पोलीमर कीविच हह जोडाई छे समझो अमने जहें आपने जुएँ, के बीजात अबक्कान अन्थे का भी मुप्त गुलक निफज मोरत हैं थ्री जो अबक्कों 30 अबकान मां सुद्दा से बीजात अबक्काने अन्थे मोरेली एक मोटी मुप्त मोलक निफज जे हम बने अपने तमने यह उपर देखाए से आ एक मुक्त मुलक निपाच आपने समझाए इतले बिजी मुक्त मुलक निपाच या सेम मुक्त मुलक निपाच चे निक लखे चे बिजी मुक्तमुलक निपज आज बनने मुक्तमुलक निपज एक बीज्जा साहिए चूड़ा से तो कि अ मुक्तमुलक कोटान रेट्रण अना मुक्तमुलक रेट्रण बनबनावामा भाग कर से अने यह एक नवबन बन से कई आ कार्बन वच्छे एक आ कार्बन अना आ कार्बन आ बे कार्बन वच्छे नवबन बनी जासे यह आपने जे पोलीमर बन से कई कावबन से C6H5 CH2 CH2 असंख्य अनुओ CH2 CH2 अन्या एक पोलीमर न अनुँ आईलेक्टोन आईलेक्टोन अन्य वे बीजो पोलीमर नी राच्छा आछासे CH2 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 and C6H5 तो आज नवबन बन बनी जाए यह आपने आज आख्छो अनुँ मड़े चे अने के वाई पोलीमर कई पोलीमर बनी गयो पोलीथीन पोलीमर तो एक दम इजी छे एक मोटी मुक्त मुलक निपज बीजी मुक्त मुलक निपज साथ है जोडाई ने योगसिल प्रक्रिया द्वारा जोडाई ने पोलीथीन पोलीमर बनावे है आज ते आमारों पोलीथीन पोलीमर बने छे एक दम सिंपल एक दम इज़ी छे अईया मुक्त मुलक योगसील क्रियाविजी फरीथी कोगत फटा फट रिवीजन करी लगी है ध्यानती समझो सौटकर मुद्धाईयां छे सुंखला प्रारम बन तबक्का मा सूँथासे इथी न नने बेंजोल प्यारोक्साइड न मीश्रन ने गरम करी शूँ बेंजोल प्यारोक्साइड न समविबाजन बेंजाईल मुक्त मुलक बन से बेंजाईल मुक्त मुलक माधी CO2 न न चुटा पड़ से फिनाईल मुक्त मुलक आ फिनायल मुक्त मुलक फरजी इथिनना पाईबन साथे आकरमन करीने नवो मुक्त मुलक बनाव से आ नवा मुक्त मुलक जे चे बिजा तबक्काना मुक्त मुलक मा बिजो इथिनना अनुमेराईना आपने मोटो मुक्त मुलक मर से आज जे मोटवा मुक्त मुलक छे, आ मोटवा मुक्त मुलक मा वा ये बीजो तबक्काने सरुवार था से आजु एक बखानिक त्ट हो तैसे मुक्त मुलq आजी प्रक्रिय योगतशीन प्रक्रिया वा शुड़ाईने पोली थीन पोलीपरली रतन हो तो यहां आपने योगसील पोलीमराइजेशन अथवा तो श्रूंखला व्रुद्धी पोलीमराइजेशन नो टौपिक कम्प्लीट थाई छे थेंक्यू